अब बात करते हैं इटली की, जहाँ पर G7 शिखर सम्मेलन में अपने सफल दौरे के बाद प्रधानमंत्री मोदी ने वर्ल्ड लीडर्स के साथ मुलाकात की और प्रधानमंत्री मोदी ने भारत के लिए रवाना हो चुके हैं। और सम्मेलन में आउटरीच सेशन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने देश में हाल में हुए लोकसभा चुनाव को लेकर खास अपनी बात रखी और उन्होंने कहा कि किस तरह से भारत में पारदर्शी ढंग से बड़ा एक इलेक्शन हुआ जो शायद दुनिया के सबसे बड़े इलेक्शंस में से एक है। पीएम मोदी ने देश की चुनावी प्रक्रिया के बारे में, लोकतंत्र के बारे, लोकतंत्र के बारे में, विश्व को बड़ी जीत के बारे में ज्ञान दिया। उन्होंने कहा कि भारत का चुनाव लोकतंत्र का सबसे बड़ा पर्व है। G7 समिट को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि G7 के साथ देश का जो संवाद और सहयोग है वो जारी रहेगा। समिट के दौरान पीएम मोदी ने जो बाइडेन, इमैनुअल मैक्रों, ऋषि सुनक और जर्मन चांसलर समेत कई वर्ल्ड लीडर्स के साथ द्विपक्षीय मीटिंग की। समिट के दौरान पीएम मोदी ने पोप फ्रांसिस से भी मुलाकात की, उनका हालचाल भी जाना और फिर उन्हें भारत आने के लिए न्योता भी दिया। और प्रधानमंत्री मोदी भारत लौट चुके हैं, जिसकी सीधी तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी का ये तीसरे कार्यकाल में शपथ ग्रहण के बाद सबसे पहला विदेश दौरा था, आप कह सकते हैं सबसे बड़ा दौरा था, जहाँ पर G7 के देशों के साथ भारत की मुलाकात हुई। लेकिन सबसे बड़ी बात आई जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जब वर्ल्ड लीडर्स के बीच तस्वीर थी वहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी को सबके बीच में रखा गया था, यानी कि जो भारत की ताकत है, प्रधानमंत्री मोदी की जो छवि है एक वैश्विक लीडर के तौर पर, वो अपनी छाप इस G7 में छोड़ने में कामयाब रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी की जो तस्वीर सामने आई जिसमें वो बीच में खड़े थे और बाईं तरफ उनके अलग-अलग देशों के नेता मौजूद थे। कई सवाल उठाए गए थे इससे पहले कि प्रधानमंत्री के मोदी के दौरे को लेकर विपक्ष ने भी सवाल उठाया था, सोशल मीडिया में कई चीजें लिखी गई थी, लेकिन इस तस्वीर ने कल वो सभी को जवाब दे दिया जो सवाल पूछा जा रहा था। प्रधानमंत्री मोदी का जो रुतबा है, जो भारत का रुतबा है, वो बरकरार है। G7 समिट में पीएम की दुनिया के देशों के राष्ट्राध्यक्षों के साथ मुलाकात हुई और इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने टेक्नोलॉजी को लेकर भी अपनी बात रखी। उन्होंने कहा कि टेक्नोलॉजी मनुष्य को चाँद तक ले जाने का साथ देती है, लेकिन साइबर सिक्योरिटी जैसी चुनौतियाँ भी पैदा करती है। हमें यह मिलकर सुनिश्चित करना होगा कि समाज के हर तबके तक इसका लाभ पहुँचे। हमें टेक्नोलॉजी के अधिकार को सर्वाधिकार में बदलना होगा, हमें इसे रचनात्मक बनाना होगा, ना कि विनाशकारी। तभी हम एक बेहतर समाज को दे पाएँगे। भारत एआई के यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए राष्ट्र नीति बनाने वाले कुछ देशों में शामिल है और इसके लिए हमने एआई मिशन भी लॉन्च किया है और इसका मूल मंत्र एआई फॉर ऑल रखा गया है। G7 समिट में पीएम की दुनिया के कई देशों के राष्ट्राध्यक्षों से मुलाकात हुई और कई के साथ बायलैटरल टॉक्स भी हुए। इन बातचीत में किन नेताओं के साथ किन मुद्दों पर बात हुई है वो भी हम आपको बताते हैं। सबसे पहले इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी के साथ पीएम की मुलाकात हुई और किन मुद्दों पर बातचीत हुई है वो हम आपको बताने जा रहे हैं।
तो प्रधानमंत्री मोदी की जो मुलाकात हुई इटली की प्राइम मिनिस्टर के साथ, जॉर्जिया मेलोनी के साथ, उसमें रक्षा है, वाणिज्य है, ये एक अहम चर्चा रही है। स्वच्छ ऊर्जा विनिर्माण को लेकर भी बात हुई है, यानी कि अनकन्वेंशनल एनर्जी को लेकर, स्पेस, विज्ञान और प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी को लेकर बातचीत हुई है। दूरसंचार, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मिनरल्स को लेकर भी यहां इटली के साथ भारत की साझेदारी को लेकर बातचीत हुई है। रक्षा एक अहम क्षेत्र है जहां पर भारत और इटली मिलकर संयुक्त यहां पर मैन्युफैक्चरिंग को लेकर भी बात कर रहे हैं। अब बात करेंगे फूमियो किशिदा यानी जापान के प्रधानमंत्री के साथ जो मुलाकात हुई, व्यापार के अवसरों को लेकर मजबूत करने को लेकर बातचीत हुई है। भारत का अहम साझेदार है जापान और शिंजो आबे के दौर से ही दोनों देशों के बीच ये रिश्ता है। विनिर्माण सहयोग और बढ़ाने को लेकर भी यहां पर हो रही है, यानी भारत में इन्वेस्टमेंट्स लाने के लिए बात हो रही है, मैन्युफैक्चरिंग हब बनाने की बात हो रही है। भारत में पांच ट्रिलियन येन के जापानी निवेश का भी लक्ष्य रखा गया है। रक्षा, प्रौद्योगिकी, सेमीकंडक्टर्स को लेकर भी चर्चा हो रही है, क्योंकि भारत अपने आप को एक सेमीकंडक्टर के मामले में यानी चिप टेक्नोलॉजी के मामले में एक बड़ा सेंटर बनाने की कोशिश कर रहा है और साथ ही क्लीन एनर्जी भी भारत के लिए एक बहुत बड़ा बुनियादी ढांचे और सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ाने को वो भी जोर दिया जाएगा, क्योंकि भारत और जो जापान है उसके बीच में जो सांस्कृतिक संबंध है, person to person, people to people contact बहुत अहम रखता है। ऋषि सुनक साझेदारी को लेकर बात हुई है, रक्षा क्षेत्र संबंधों को लेकर भी मजबूत करने पर बातचीत हुई है। भारत का एक अभिन्न आप कह सकते हैं साझेदार बनाने की राह पर चला है। सेमीकंडक्टर एक बहुत अहम है, यानी कि लगातार भारत की जो कोशिश है, जो सेमीकंडक्टर चिप्स है उसको लेकर भारत पूरे दुनिया के लिए सप्लाई चेन का अहम सेंटर बनने की कोशिश कर रहा है और इसके लिए कई कदम उठाए गए हैं। और इस बार G7 में भारत ने इसे बखूबी दुनिया के देशों के सामने रखा है कि अगर टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो तो भारत उनके लिए एक मैन्युफैक्चरिंग हब बन सकता है। अब हम आपको बता रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी की जब जेलेंस्की से मुलाकात हुई थी, यूक्रेन के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर जेलेंस्की, तो भारत मानवीय दृष्टिकोण के मामले में हमेशा उनके साथ है। शांति का रास्ता उन्होंने बताया है कि कूटनीति के जरिए, बातचीत के जरिए ही यह मसला हल हो सकता है। रूस के साथ यूक्रेन युद्ध को लेकर लगातार भारत ने एक न्यूट्रल स्टैंड लिया है, जिसमें इस वक्त कोशिश है कि जो शांति वार्ता होने की बात चल रही है उसमें भारत को शामिल किया जाए। भारत एक मध्यस्थता कर सकता है क्योंकि भारत के रूस के साथ अच्छे संबंध है, पश्चिमी देशों के साथ अच्छे संबंध है। यूक्रेन के लोग भारत ने कहा है कि हम चाहते हैं कि आपके साथ हमारे रिश्ते बेहतर हों, हम व्यापार में आगे बढ़े, लेकिन उससे पहले शांति कायम करना होगा। उसके लिए कूटनीति को ही प्रधानमंत्री मोदी ने एक रास्ता बनाया है। हालांकि अब यह देखना होगा कि जो शांति वार्ता होने की बात हो रही है उसमें क्या भारत हिस्सा लेता है। प्रधानमंत्री मोदी को जेलेंस्की ने इस मुलाकात के दौरान आग्रह किया है कि वो इस पीस टॉक में हिस्सा ले और इस पीस टॉक में अगर भारत हिस्सा लेता है तो पूरी दुनिया को उम्मीद है कि भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जो रूस को यह मनवा सकता है कि वो इस युद्ध से पीछे हट सके।